जय श्री राम, जय हनुमान। ओम श्री हनुमंते नमः। हनुमान जी का आशीर्वाद सदा आप पर बना रहे। हनुमान जी के आशीर्वाद से आपका भाग्य उदय हो, जीवन में सुख समृद्धि सौभाग्य बढ़े, आपका कल्याण हो। निश्चय प्रेम प्रतीत ते विनय करे सम्मान, तेहि के कारण सकल शुभ सिद्ध करे हनुमान। हनुमान जी आपको भाग्यशाली बनाएं, संकट से रक्षा करो। हे महावीर हनुमान, संकट मोचन कृपा निधान। जय हनुमान, जय जय हनुमान। तुला राशि वालों, सिद्धि योग, मूल नक्षत्र केतु और बृहस्पति का प्रभाव दस बजकर बत्तीस मिनट तक, उसके बाद पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र का शुक्र चंद्रमा सूर्य का प्रभाव। आज आपकी कुंडली में केतु राहु का महापरिवर्तन, साथ में शनि का बुध के साथ आपकी कुंडली के सुख स्थान में उदय होना तुला राशि के जीवन में सौभाग्य तरक्की का सुंदर योग है। तुला राशि वालों, राहु केतु का महापरिवर्तन, शनि का बुध के साथ आपकी कुंडली के सुख स्थान में उदय होना और मंगल का राशि परिवर्तन करके सुख स्थान में गोचर करना आपकी हर इच्छा को पूरा करेगा। आपकी जिंदगी बदलेगी, बहुत बड़ा लाभ होगा। आपके जीवन में उपलब्धि तरक्की का सुंदर योग बन रहा है। तुला राशि वालों, आज सिद्धि योग है। सिद्धि योग में आपके जीवन में तरक्की मिलने का योग बन रहा है, जिससे अपने जीवन में नौकरी व्यापार में आप बहुत तरक्की करेंगे। पिछले कुछ समय से आप जिस काम को करते आ रहे थे, पिछले कुछ समय से जिन काम को आप करके धन कमाना चाहते थे, आज वो दिन आ गया है जब आपके उन कामों का परिणाम आपको प्राप्त होगा। आपके जीवन में अचानक से धन की प्राप्ति होंगे। आज कोई बड़ी उपलब्धि भी मिलेगी। कार्य क्षेत्र में बड़ी सफलता का योग है। आज आपके जीवन में लाभ, उन्नति, सौभाग्य, सुख का योग है, क्योंकि इस समय आपकी कुंडली के सुख स्थान में बुध के साथ शनि का उदय हुआ है। साथ ही राहु का गोचर आपकी कुंडली के अष्टम भाव में है और केतु आपकी कुंडली के द्वितीय भाव में गोचर कर रहा है। आज के दिन अगर आप किसी नए काम की शुरुआत करेंगे तो ये समय आपके लिए बड़ा अनुकूल होगा, जो आगे जाकर आपके जीवन में संपत्ति उन्नति का योग बनाएगा। तुला राशि वालों, राजनीति के क्षेत्र में राहु केतु का गोचर बड़ा लाभकारी सिद्ध होगा। आपको कोई बड़ा पद मिलेगा, आपके जीवन में मान सम्मान बढ़ेगा। आप जैसा सोचते हैं, जो करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं, क्योंकि आपकी कुंडली में शनि बुध के साथ गोचर कर रहा है, जबकि केतु आपकी कुंडली के धन स्थान में बैठा है और राहु आपकी कुंडली के अष्टम भाव में, यानी आपके जीवन में हर काम सफल होंगे, आपके जीवन में कोई बड़ी सफलता मिलेगी। समय बड़ा अनुकूल है। राहु केतु का गोचर आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा, जिसके कारण आपके जीवन में सुख धन लाभ का योग बनेगा। आपके मन में जो चिंता थी, आपके जीवन में जो बाधा थी, आपके मन में जो उलझने थी, जो रह रह कर आपके लिए परेशानी का कारण बन रहा था, राहु केतु का प्रभाव आपके जीवन में सुख को बढ़ाएगा। आपके जीवन में जो चिंता और तनाव है उसे भी दूर करेगा। कार्य क्षेत्र में जो भी बाधा आ रही थी उस बाधा को दूर करेगा और आपके लिए सौभाग्य का योग बनाएगा। तुला राशि वालों, आज राहु केतु का प्रभाव आपके लिए बड़ा शुभ होगा, क्योंकि आज मूल नक्षत्र है। मूल नक्षत्र में आपकी कुंडली में केतु और बृहस्पति का प्रभाव होता है। केतु जिस भाव में गोचर करते हैं वैसा ही परिणाम आपको प्राप्त होता है। इस समय केतु आपकी कुंडली के धन स्थान में बैठा है। धन स्थान में जब केतु का गोचर होता है तो आपके जीवन में धन से संबंधित विवाद दूर होते हैं। मन में जो भटकाव होता है वो रुक जाता है। मेहनत करते रहते हैं, सफलता मिलती है और धन आप कमाते हैं। आपके जीवन में जो समस्या जो आपको परेशान कर रही थी, अपने जीवन में जिन बाधा और परेशानी से आप ज़्यादा परेशान थे, आज आपके लिए ऐसा योग बन रहा है जिससे आपके जीवन की परेशानी खत्म होगी, आपके रुके हुए काम पूरे होंगे, आपके मन में सुख समृद्धि सौभाग्य का योग रहेगा। क्योंकि राहु केतु का प्रभाव जब शुभ होता है तो आपके जीवन में बड़ी तरक्की होती है, जीवन की परेशानी खत्म होने लगता है और आपके जीवन में लाभ का योग बनता है। आज आपकी कुंडली में चंद्रमा का प्रभाव भी बड़ा शुभ है। आज चंद्रमा आपकी कुंडली के तृतीय भाव में शुक्र के साथ गोचर कर रहा है। चंद्रमा जब शुक्र के साथ गोचर करता है, तृतीय भाव का चंद्रमा जब आपके भाग्य स्थान पर अपना प्रभाव दिखाता है तो आपके भाग्य में बड़ा परिवर्तन होते हैं, आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होता है, क्योंकि चंद्रमा आपको भाग्यशाली बनाता है। चंद्रमा आपके लिए लाभ का अवसर लेकर आता है। कम मेहनत में ही कार्य सिद्धि का योग होता है। आपके जीवन में रोजगार और व्यापार अच्छा चलता है। आपके जीवन में बड़ा लाभ का योग बनता है। तुला राशि वालों, आज आपकी कुंडली के पंचम भाव में बृहस्पति के साथ सूर्य का गोचर है।
जब बृहस्पति के साथ सूर्य का गोचर होता है तो आपके जीवन में बहुत सुख और धन की प्राप्ति होती है। ग्रहों की दशा आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन करता है, जिससे आपके जीवन में लाभ भी मिलता है, आपके जीवन में सुख की प्राप्ति भी होती है, क्योंकि राहु का परिवर्तन आपके लिए अच्छा होता है। राहु आपके जीवन में सुखद योग बनाता है। राहु की दशा में आपके जीवन में तरक्की होती है, आप धन कमाते हैं। जब राहु का प्रभाव आप पर शुभ होता है तो आपके जीवन में अचानक कोई बड़ा परिवर्तन होता है, कोई बड़ी घटना होती है जो आपके जीवन पर अपना असर छोड़ता है। राहु और केतु जब शुभ होते हैं तो आपके मन में अच्छे विचार आते हैं, आप मेहनत से काम करते हैं और आपके जीवन में बड़ा लाभ आपको प्राप्त होता है। अपने जीवन में धन सौभाग्य की प्राप्ति करते हैं। राहु का गोचर आपके जीवन में आपको धीरे धीरे आगे बढ़ाता है और केतु का गोचर आपके जीवन से परेशानियों को धीरे धीरे कम करने लगता है। जब ऐसा प्रभाव होता है तो आपके जीवन में खुशियां बढ़ने लगती है, आपके जीवन में सफलता प्राप्त होती है, मन की चिंता दूर होती है और राहु केतु आपके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार करता है जो आपकी इच्छा शक्ति को दृढ़ बनाता है। जीवन में आने वाली हर मुश्किलों का आप सामना करते हैं, आपकी आमदनी बढ़ने लगती है, आपके जीवन में लाभ होता है, धन भी आप कमाते हैं, अपने जीवन में सुख भी पाते हैं, सोच समझकर काम करते हैं, जिससे आपके जीवन में बड़ा लाभ होता है। और पारिवारिक जीवन में जो उलझने थी, जो मतभेद था, वो दूर होगा, क्योंकि आपके कुंडली में कठिन परिस्थिति का सामना आप राहु के प्रभाव के कारण आसानी से कर पाएंगे। आपके वैवाहिक जीवन में जो परेशानी थी उसे शुक्र दूर करेगा, आपके अंदर जो साहस है उसे मंगल बढ़ाएगा और आपके भाग्य को चंद्रमा चमकाएगा। तुला राशि वालों, आज मूल नक्षत्र में केतु का प्रभाव आपके जीवन की मुश्किलों को दूर करेगा, आपके लिए तरक्की का योग बनाएगा, आपके जीवन में एक नई शुरुआत करेगा। वहीं राहु आपके लिए सफलता का योग बनाएगा। नौकरी व्यापार में उन्नति होगी, समय अच्छा है, भाग्य का साथ है, किस्मत में सुख है तो सुख अवश्य मिलेगा। आपके जीवन में बड़े बदलाव का ये समय है जो आपके जीवन को बदलता जाएगा। राहु और केतु का गोचर आज आपकी कुंडली में इसलिए भी शुभ है कि आज शनि का उदय बुध के साथ आपकी कुंडली के सुख स्थान में हुआ है। जब सुख स्थान में शनि का उदय होता है तो अपने कर्म से आप जीवन को आगे बढ़ाते हैं, अपने कर्म से धन कमाते हैं, अपने कर्म से जीवन में सुख प्राप्त करते हैं। यानी आप कर्म योगी होंगे, अपने कर्म से जीवन में सफलता और कामयाबी पाएंगे। तुला राशि वालों, आपके जीवन में धन सौभाग्य की जो प्राप्ति होती है वो अचानक से होती है, क्योंकि राहु आपकी कुंडली के अष्टम भाव में बैठा है। अष्टम भाव का राहु आपके जीवन से बहुत सारे तकलीफ और कष्ट को दूर करता है। जिन समस्या से आप परेशान होते हैं उन समस्या को दूर करता है। आज मंगल बुध और शनि के साथ आपकी कुंडली के सुख स्थान में गोचर कर रहा है। मंगल के कारण आपका आत्मविश्वास बढ़ता है, आपकी साहस बढ़ती है, अपने शत्रु को आप पराजित करते हैं, अपने जीवन में लाभ कमाते हैं। पंचम भाव में बैठा बृहस्पति और सूर्य का गोचर आपके अंदर एक विश्वास पैदा करता है जो आपके जीवन में सफलता देता है, धन देता है, सुख सौभाग्य का योग बनाता है। आपके लिए आज का दिन बड़ा सुंदर है, क्योंकि आपके जीवन में जो बुरे दौर थे, जो बुरा प्रभाव था, वो अब दूर हो गया है और आपके जीवन में उन्नति तरक्की का सुंदर योग दिखाई दे रहा है। तुला राशि वालों, राहु केतु का परिवर्तन और शनि का उदय होना आपके जीवन में बड़ा लाभ लेकर आएगा, जिससे आपके जीवन में बड़ी खुशखबरी मिलेगी। आप इतना पैसा कमाएंगे कि आपकी मनवांछित सफलता और कामयाबी से आपके जीवन में खुशियां बढ़ेगी। आज का दिन आपके लिए बड़ा लाभकारी होगा। आपके सपने सच हो सकते हैं। आपके लिए उन्नति का योग है, तरक्की का योग है। राहु और केतु का गोचर जब शुभ होता है तो आपकी किस्मत अचानक बदलती है। आपकी किस्मत में जो सुख है वो आपको प्राप्त होता है। आपके जीवन में खुशियों की बरसात होती है। आपके जीवन में अपनी इच्छाओं को पूरा करने का साहस होता है। शनि का उदय बुध के साथ जब आपकी कुंडली के सुख स्थान में होता है तो आपके सपने सच होते हैं। आज राहु केतु के साथ शनि का बुध का गोचर भी आपके लिए कामयाबी सफलता लेकर आएगा।
ऐसे में आप हनुमान जी का दर्शन करें, हनुमान जी की पूजा करें। हनुमान जी का आशीर्वाद आपके लिए बड़ा शुभ होगा। हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में बड़ा लाभ होगा। हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में सौभाग्य धन की प्राप्ति होगी। तो आज आप हनुमान जी का दर्शन करें, हनुमान जी की पूजा करें। मूल नक्षत्र का केतु और बृहस्पति, उसके बाद पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र का शुक्र, चंद्रमा, सूर्य आपके लिए बड़ा लाभकारी है। आज का दिन आपके लिए अच्छा है और आने वाला दिन भी आपके लिए बड़ा शुभ है। मेहनत करते जाएं, भाग्य बदलता जाएगा, जीवन में सुख धन की प्राप्ति होगी। तुला राशि वालों, आज आप पूरब दिशा की तरफ से दिन की शुरुआत ना करें। आपके लिए लकी कलर नीला होगा और लकी नंबर सिक्स होगा। तो तुला राशि वालों के लिए आज केतु, शनि और राहु का प्रभाव, साथ ही साथ शुक्र, चंद्रमा, सूर्य की दृष्टि और बृहस्पति आपके जीवन में बड़ा बदलाव लेकर आया है। अपने जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करते रहें, मेहनत करते जाएं। आपके जीवन में किसी भी प्रकार का विघ्न, बाधा, कष्ट नहीं है, जिससे आपके जीवन में बड़ा लाभ होगा। आपके जीवन में सुख सौभाग्य की प्राप्ति होगी और आपका भाग्य अवश्य चमकेगा। तुला राशि वालों, ग्रहों पर आधारित अपने राशिफल के लिए राशिफल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देवता का नाम लिखें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इसी राशिफल कार्यक्रम में। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। आपका दिन शुभ हो। जय श्री राम, जय हनुमान, जय श्री।